आज मैं kathal ki sabji बना रही हूँ और आप लोगों ने इस तरह से kathal ki sabji कभी नहीं बनाई होगी। बहुत ही डिफरेंट तरीका है और दीपावली की भाग दौड़ में आप फटाफट से इस रेसिपी को बना सकते हैं जल्दी से जल्दी। हम सबको पता है कि kathal ki sabji बनाने में कितना टाइम लगता है, पर आज मैं जो तरीका बताऊंगी उससे आपकी kathal ki sabji बहुत जल्दी बन जाएगी। तो Hello friends, मैं हूँ गीता और आपका स्वागत है मेरे चैनल Spicy Paakshala में। यहाँ मैंने लिया है आधा किलो कटहल। तो कटहल को मैंने काट कर अच्छे से साफ़ करके चौकोर चौकोर में काट लिया है, इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में। आप अपने हिसाब से बड़े बड़े टुकड़ों में या फिर छोटे छोटे में काट सकते हैं, वो आपकी पसंद है। तो मैंने धोकर अच्छे से साफ़ कर लिया है। यहाँ डाल रही हूँ मैं एक चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चम्मच लाल मिर्ची का पेस्ट, एक चम्मच धनिए का पेस्ट, एक चम्मच जीरा पेस्ट। यहाँ दो मीडियम साइज़ के प्याज मैंने बारीक बारीक काट कर डाला है। स्वाद अनुसार नमक, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ सरसों का तेल डाला है। तेल आप कोई भी यूज कर सकते हो जो आप लोग खाते हैं। और यहाँ पे जो मसाला पीस कर पानी रखा था वो डाल दिया मैंने और अच्छे से मिक्स कर लेंगे इन सबको। और हाँ, मैंने मैंने यहाँ पे मसालों का पेस्ट यूज किया है। आप लोग मसाले में पाउडर का भी यूज कर सकते हैं या फिर मिक्सर में भी पीस कर डाल सकते हैं, ये आप पर ही डिपेंड करता है। अगर आप पाउडर का यूज करते हैं तो आप मसाले को थोड़ा पानी में पहले 10 मिनट के लिए घोल कर रख दीजिए, तो उसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल पिसे हुए मसाले की तरह आ जाएगी, तो उससे भी बहुत मस्त सब्जी बनती है। हम बस कटहल को अभी मैरिनेट कर रहे हैं, तो बहुत अच्छे से मैरिनेट हो जाएगा इससे। और इससे क्या होगा कि कटहल के बिल्कुल अंदर तक मसाला जाएगा और इसका जो स्वाद है ना दो गुना बढ़ जाएगा। बहुत ही मस्त सब्जी बनती है अगर आप इस तरह से बनाओगे तो। मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं इसे ढककर रख दूंगी कम से कम आध घंटा के लिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो 15-20 मिनट भी रख सकते हैं। तो आप इसे कुकर में भी बना सकते हैं और कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो मैं इसे कढ़ाई में बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पहले ही एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया था और उसमें डाल दिया है दो चम्मच के करीब सरसों का तेल और एक सूखी लाल मिर्ची को तोड़कर डाल दिया है। दो तीन मैंने यहाँ पे तेज़पत्ता डाला है और थोड़ा सा जीरा। और अब बारीक कटे हुए तीन मीडियम साइज़ के मैंने प्याज का डाल दिए हैं और प्याज को अब हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो आप देख रहे हैं ना, प्याज हमारे थोड़ा थोड़ा सुनहरे होने लगे हैं। तो हमारे प्याज जो है गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं।
तो यहाँ मैंने डाल दूँगी मैरिनेट किया हुआ कटहल। इस बर्तन में जो भी मसाला लगा हुआ है थोड़ा पानी से धोकर डाल दूँगी। पहले थोड़ा सा चला लेंगे, नहीं तो वो जल सकता है। तो हमें मीडियम आंच पर कटहल को भूनना है। तो अब हम तब तक भूनते रहेंगे जब तक कि इसका जो मसाला है वो अच्छे से भुन नहीं जाए, बिल्कुल कटहल में कोट हो जाएगा और इसका जो कलर है वो भी चेंज हो जाएगा, बिल्कुल गोल्डन हो जाएगा। तो मैंने बर्तन को धोकर डाल दिया है, वो मसाला लगा हुआ था बहुत सारा उसमें, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ पे हम ढककर भूनेंगे जिससे कि हमारे जो कटहल है वो अच्छे से सॉफ्ट भी हो जाए और मसाला भी भुन जाए। तो एक साथ हमारे दो काम हो जाएंगे अगर हम ढककर भूनते हैं तो। पर आप ढक्कन हटाकर बार-बार चेक करते रहे, नहीं तो मसाला चिपक सकता है कढ़ाई में। और गैस की आंच मीडियम पर ही रखेंगे। तो आप देखिए जो हमने पानी डाला था वो भी सूख गया है और मसाला थोड़ा-थोड़ा भुनने लगा है, तेल निकल रहा है मसाले में से। तो इस तरह से हम बार-बार ढककर चलाते हुए भून लेंगे। तो हमें ढक्कन लगाकर भूल नहीं जाना है, बार-बार चेक करते रहना है। तो अभी अब हम नहीं ढकेंगे, अब मीडियम आंच पर ही इस तरह से चलाते हुए लगातार भून लेंगे। आप देख ही पा रहे हैं कि मसाला बिल्कुल ड्राई हो चुका है और मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है,
कटहल के।
एक एक पीस में एकदम कोट हो चुका है मसाला, इतने अच्छे से भुन गया है और कढ़ाई से भी नहीं चिपक रहा है। तो हमारा मसाला भुन चुका है। अब मैं यहाँ डाल दूँगी डेढ़ गिलास गर्म पानी। हमने ढककर भुना था इसलिए हमारे जो कटहल है थोड़े सॉफ्ट भी हो चुके हैं। तो अभी ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे पकने में। तो एक तो सब्जी में बॉयल आ चुका है, तो मैंने इसे ढक दिया है। मीडियम आंच पर ही 10 मिनट के लिए ढककर मैंने पकाया है और बीच-बीच में चेक भी किया है। kathal ki sabji तैयार हो चुकी है, पानी बिल्कुल सूख चुका है और मुझे इतनी ही ग्रेवी वाली चाहिए। और अभी मैं एक कटहल को दबा के दिखाती हूँ आपको, कितने अच्छे से एकदम मैश हो गया है, आलू की तरह एकदम बॉयल हो चुका है। और जो कटहल अंदर तक एकदम मसाला ऑब्जर्व हो गया है, तो खाने में बहुत ही मस्त लगता है।
के।
आप लोग इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करना। अब यहाँ फाइनल टच दे देते हैं सब्जी में। तो यहाँ मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाला है एक चम्मच। तो ये गरम मसाला मैंने सिलबट्टे पर ही पीसा है। चार लौंग, चार काली मिर्ची, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची और दालचीनी का टुकड़ा मैंने सिलबट्टे पर पीस लिया है। आप यहाँ पर पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। लास्ट में डाल दूंगी मैं एक चम्मच घी। घी डालने से इस सब्जी में जो खुशबू है बहुत ही मस्त आती है और बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। तो एक चम्मच घी ज़रूर डालें लास्ट में। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिया है और लो आंच पर पाँच मिनट के लिए और ढक दिया है।
जिससे कि जो गरम मसाले की खुशबू है और घी की खुशबू है पूरे सब्जी में फैल जाए अच्छे से। तो आप देख पा रहे हैं बिल्कुल ऑयल निकल चुका है सब्जी में, बहुत ही मस्त लग रहा है देखने में। मेरे मुंह में तो अभी से पानी आ रहा है। वैसे भी मुझे kathal ki sabji बहुत पसंद है। तो अब करते हैं इसकी प्लेटिंग। तो मैं इसे निकाल लेती हूँ एक बर्तन में। देख रहे हैं ना, एकदम मसाले में लिपटा हुआ एकदम मस्त सब्जी बनी है। तो आप लोग ज़रूर ज़रूर ट्राई करना इस तरह से, बहुत ही मस्त लगती है। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल पर इसी तरह के वीडियोस देखने के लिए। और हाँ, बेल आइकन को ज़रूर दबा लेना ताकि सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल सके और सबसे पहले आप वीडियो देख सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।